ध्यायेत नित्यं महेशं रतगिरिनिभं चारुचंद्रावतंसं रत्नाकल्पोज्ज्वलांगं परशुमृगवरा भीतिहस्तं प्रसन्नं पद्मासीनं समन्तात् अस्तुत्मर्गनैर् व्याघ्रकृतिं वसानं विश्वाद्यं विश्वबीजं निखिल भयहरं पंचवक्त्रं त्रिनेत्रम। ओम नमः शिवाय। जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का आपके अपने YouTube channel VK MISHRA PRESENT में बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज आप सब सुनेंगे shukra pradosh vrat ki katha। इस बार आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष वर्ष 2024 में शुक्र प्रदोष का व्रत, जो कि 19 जुलाई 2024 दिन शुक्रवार को पड़ रहा है। जब भी शुक्रवार के दिन प्रदोष का व्रत पड़ता है तो इसे शुक्रवार प्रदोष व्रत के नाम से जाना जाता है। प्रत्येक माह की कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन जब भी प्रदोष काल का समय प्राप्त होता है उस दिन प्रदोष व्रत को धारण किया जाता है। इस व्रत को प्रदोष व्यापनी ली जाती है और प्रदोष काल के समय में विशेष प्रकार से भगवान शिव जी का साथ में शिव परिवार का पूजन करना चाहिए। इससे व्यक्ति के सभी प्रकार के दुख और कष्ट दूर होते हैं। इस व्रत को धारण करने से 100 गायों को दान करने के बराबर पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। प्रदोष का व्रत जिस दिन भी पड़ता है उस दिन के नाम से उसे जाना जाता है और उस दिन के प्रदोष व्रत का अपना विशेष महत्व होता है। रविवार के दिन प्रदोष व्रत हो तो उसे धारण करने से आयु आरोग्यता की प्राप्ति होती है। सोमवार के दिन प्रदोष व्रत हो तो उसे धारण करने से अभीष्ट सिद्धि की प्राप्ति होती है। मंगलवार के दिन प्रदोष व्रत हो तो इससे रोगों से मुक्ति और स्वास्थ्य लाभ की प्राप्ति होती है। बुधवार के दिन प्रदोष व्रत हो तो उसे धारण करने से सर्व कामना सिद्ध होती है। गुरुवार के दिन प्रदोष व्रत हो तो उसे धारण करने से शत्रुओं पर विजय की प्राप्ति होती है तथा शत्रुओं का विनाश होता है। शुक्रवार के दिन प्रदोष व्रत हो तो उसे धारण करने से सौभाग्य और स्त्री की समृद्धि के लिए शुक्र प्रदोष का व्रत धारण किया जाता है। वहीं पे शनिवार के दिन प्रदोष व्रत हो तो उसे धारण करने से संतान लाभ की प्राप्ति होती है। तो इस बार शुक्रवार के दिन प्रदोष व्रत है, जिसे सौभाग्य और स्त्री की समृद्धि के लिए इस व्रत को धारण किया जाता है। इस दिन विशेष प्रकार से भगवान शिव जी का, माता पार्वती का प्रदोष काल के समय में पूजन करना चाहिए। प्रदोष काल का समय सूर्यास्त से एक घंटे पहले और सूर्यास्त के एक घंटे बीस तक का जो समय होता है वह समय प्रदोष काल का होता है। इस दौरान भगवान शिव जी का साथ में शिव परिवार का पूरे विधि विधान के साथ पूजन करना चाहिए। आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि प्रारंभ समय 18 जुलाई 2024 दिन गुरुवार रात्रि आठ बजकर पैंतालीस मिनट और त्रयोदशी तिथि की जो समाप्ति है वह 19 जुलाई 2024 दिन शुक्रवार को शाम सात बजकर बयालीस मिनट पे। प्रदोष काल पूजन का जो समय होगा 19 जुलाई को, वह समय शाम पाँच बजकर उनचास मिनट से शाम सात बजकर उनचास मिनट तक होगा। सूर्योदय का समय सुबह पाँच बजकर उन्नीस मिनट और सूर्यास्त शाम छह बजकर उनचास मिनट होगा 19 जुलाई को। जो भी भक्तजन प्रदोष का व्रत धारण करते हैं उन्हें प्रदोष व्रत के दिन यानी कि त्रयोदशी की सुबह उठ करके नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के गंगा नदी में या घर के नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिला करके स्नान करना चाहिए। शुद्ध वस्त्र धारण करके व्रत का संकल्प लेना चाहिए। भगवान शिव जी से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे भगवान भोलेनाथ, हे माता पार्वती, आज मैं प्रदोष का व्रत धारण करने जा रहा हूँ या करने जा रही हूँ। इस प्रकार से भगवान से प्रार्थना करें कि मेरे सभी प्रकार के पापों का नाश हो, हमें पुण्य फलों की प्राप्ति हो। आपके मन में जो भी इच्छा हो, जो भी कामना हो, वह भगवान शिव जी से कहें। और इस दिन भगवान शिव जी का सुबह और शाम के वक्त पूरे विधि विधान के साथ पूजन करना चाहिए। इस दिन भगवान शिव जी का जल से अभिषेक करे, पंचामृत से अभिषेक करे, शुद्ध गंगा जल से अभिषेक करे, भगवान को सफेद वस्त्र अर्पित करे, यज्ञोपवीत चढ़ाएं, फिर अक्षत, चंदन, पुष्प, पुष्पों की माला अर्पित करे, तीन पत्ते वाला बिलपत्र उस पे राम का नाम लिख करके या नमः शिवाय लिख करके भगवान शिव जी को बिलपत्र अर्पित करे। कहा जाता है त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रिधायुधम त्रिजन्म पाप संघारम बिल्वपत्रम शिवार्पणम। अगर भगवान शिव जी को सच्ची श्रद्धा के साथ बिलपत्र अर्पित की जाए तो इससे भगवान शिव जी अपने भक्तों के तीन जन्मों के पापों को नष्ट कर देते हैं। तो भगवान शिव जी को बिलपत्र अवश्य चढ़ाएं और फिर भांग, धतूरा, शमीपत्र चढ़ाएं, तुलसी मंजरी अर्पित करें। उसके बाद धूप और दीप दिखाएं, अनेक प्रकार का नैवेद्य भगवान शिव जी को अर्पित करें। नैवेद्य के बाद जल से आचमनी करवाएं। मुख शुद्धि के लिए पान पत्र, सुपारी, लौंग इलायची के साथ में अर्पित करें। द्रव्य दक्षिणा चढ़ाएं। इसके बाद फिर प्रदोष व्रत का कथा श्रवण करनी चाहिए। शिव चालीसा, शिव स्तोत्र आदि का पाठ या श्रवण करना चाहिए। इससे भगवान शिव जी अपने भक्तों पर अति प्रसन्न होते हैं और अपना कृपा प्रदान करते हैं। तो आइए सुनते हैं shukra pradosh vrat ki katha. तो बोलिए प्रेम से भगवान भोलेनाथ की जय, माता पार्वती की जय, सर्वदेवी देवता की जय। एक समय की बात है, सभी प्राणियों के हितार्थ परम पवित्र भागीरथी के तट पर ऋषि समाज द्वारा विशाल गोष्ठी का आयोजन किया गया। विज्ञ महर्षियों की एकत्रित सभा में व्यास जी के परम शिष्य पुराणवेत्ता श्री सूत जी हरि कीर्तन करते हुए पधारे। सूत जी को देखते ही शौनकादि अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों ने दंडवत उन्हें प्रणाम किया। महाज्ञानी श्री सूत जी ने भक्ति भाव से ऋषियों को हृदय से लगाया तथा आशीर्वाद दिया। विद्वान ऋषिगण और सब शिष्य आसनों पर विराजमान हो गए। मुनिगण विनीत भाव से पूछने लगे कि हे परम दयालु, कलिकाल में भगवान शंकर जी की भक्ति किस आराधना द्वारा उपलब्ध होगी? हम लोगों को बताने की कृपा कीजिए, क्योंकि कलयुग के सभी प्राणी पाप कर्म में रत होकर वेद शास्त्रों से विमुख रहेंगे। दीन जन अनेकों संकटों से त्रस्त रहेंगे। हे मुनिश्रेष्ठ, कलिकाल में सत्कर्म की ओर किसी की रुचि नहीं होगी। जब पुण्य क्षीण हो जाएगा तो मनुष्य की बुद्धि असत कर्मों की ओर प्रेरित होगी, जिससे दुराचारी पुरुष वंश सहित समाप्त हो जाएंगे। इस अखिल भूमंडल पर जो मनुष्य ज्ञानी होकर ज्ञान की शिक्षा नहीं देता, उस पर परमपिता परमेश्वर कभी प्रसन्न नहीं होते हैं। हे महामुने, ऐसा कौन सा उत्तम व्रत है जिससे मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है? कृपा कर यह बतलाइए। ऐसा सुनकर दयालु हृदय श्री सूत जी कहने लगे कि हे श्रेष्ठ मुनियों तथा शौनक जी, आप धन्यवाद के पात्र हैं। आपके विचार सराहनीय हैं एवं प्रशंसनीय हैं। आप वैष्णवों में अग्रगण्य हैं, क्योंकि आपके हृदय में सदा ही परहित की भावना रहती है। इसलिए हे शौनकादि ऋषियों, आप सुनो, मैं उस व्रत को तुमसे कहूँगा जिसके करने से सब पाप नष्ट हो जाते हैं। धन वृद्धि कारक, दुख विनाशक, सुख प्राप्त कराने वाला, संतान देने वाला, मनोवांछित फल प्राप्ति कराने वाला यह व्रत तुमको सुनाता हूँ, जो किसी समय भगवान शंकर जी ने सती जी को सुनाया था और उनसे प्राप्त यह परम श्रेष्ठ उपदेश मेरे पूज्य गुरु जी ने मुझे सुनाया था, जिसे मैं आपको समय पाकर शुभ वेला में सुनाता हूँ। अब मैं आपको शुक्रवार त्रयोदशी प्रदोष व्रत की कथा सुनाता हूँ। इस व्रत की पूजा विधि अन्य प्रदोष व्रत के ही समान है। इसमें श्वेत रंग की खीर जैसे पदार्थ का ही सेवन करने का विशेष महत्व होता है। श्री सूत जी बोले, प्राचीन काल की बात है, एक नगर में तीन मित्र रहते थे। तीनों में ही घनिष्ठ मित्रता थी। उनमें से एक राजकुमार, दूसरा ब्राह्मण पुत्र, तीसरा सेठ पुत्र था।
राजकुमार व ब्राह्मण पुत्र का विवाह हो चुका था। सेठ पुत्र का विवाह के बाद गौना नहीं हुआ था। एक दिन तीनों मित्र आपस में स्त्रियों की चर्चा कर रहे थे। ब्राह्मण पुत्र ने नारियों की प्रशंसा करते हुए कहा कि नारीहीन घर भूतों का डेरा होता है। सेठ पुत्र ने जब यह वचन सुना तो अपनी पत्नी को लाने का तुरंत निश्चय किया। सेठ का पुत्र अपने घर गया और माता पिता से अपना निश्चय बतलाया। उन्होंने बेटा से कहा कि बेटा, शुक्र देवता डूबे हुए हैं। इन दिनों बहु बेटियों को उनके घर से विदा कराकर लाना शुभ नहीं होता है। अतः शुक्रोदय के बाद तुम अपनी पत्नी को विदा कराकर ले आना। सेठ पुत्र अपनी जिद से टस से मस नहीं हुआ और अपनी ससुराल जा पहुंचा। सास ससुर को उसके इरादे का पता चला। उन्होंने इसको समझाने की कोशिश की, किंतु वह नहीं माना और फिर उनके सास ससुर को विवश हो अपनी कन्या को विदा करना पड़ा। ससुराल से विदा होकर पति पत्नी नगर से बाहर निकले ही थे कि उनकी बैलगाड़ी का पहिया टूट गया और एक बैल की टांग भी टूट गई। पत्नी को भी काफी चोटें आई। सेठ पुत्र ने आगे चलने का प्रयत्न जारी रखा। तभी डाकुओं से भेंट हो गई और वे धन धान्य लूट कर ले गए। सेठ पुत्र पत्नी सहित रोता पीटता अपने घर जा पहुंचा। जाते ही उसे सर्प ने डस लिया। उसके पिता ने वैद्यों को बुलवाया। उन्होंने देखने के बाद घोषणा की कि सेठ पुत्र तीन दिन में मर जाएगा। उसी समय इस घटना का पता जब ब्राह्मण पुत्र को लगा तो उसने सेठ से कहा कि आप अपने लड़के को पत्नी सहित बहू के घर वापस भेज दो। यह सारी बाधाएं इसलिए आई है कि आपका पुत्र शुक्र अस्त में पत्नी को विदा करा कर लाया है। यदि वह वहां पहुंच जाएगा तो यह बच जाएगा। सेठ को ब्राह्मण पुत्र की बात जच गई और अपनी पुत्र वधू को वापस लौटा दिया। वहां पहुंचते ही सेठ पुत्र की हालत ठीक होनी आरंभ हो गई। शेष जीवन सुख आनंद पूर्वक व्यतीत किया और अंत में वह पति पत्नी दोनों विमान द्वारा स्वर्गलोक को चले गए। इस प्रकार से जो भी सच्ची श्रद्धा के साथ शुक्रवार प्रदोष का व्रत धारण करते हैं तो उनके जीवन की सभी प्रकार की दुख और कष्ट दूर हो जाते हैं तथा दाम्पत्य जीवन खुशहाल होता है। तो बोलिए प्रेम से भगवान भोलेनाथ की जय, माता पार्वती की जय, सर्वदेवी देवता की जय। जो भी भक्तजन प्रदोष का व्रत करते हैं उन्हें प्रदोष का व्रत कम से कम 11 त्रयोदशी या 26 त्रयोदशी का व्रत धारण करना चाहिए और फिर व्रत पूर्ण होने पर व्रत का उद्यापन करना चाहिए। प्रदोष व्रत के दिन जो कि दिन रात्रि उपवास रहते हुए व्रत को धारण करना चाहिए। जो उपवास नहीं रह पाते हैं जिनका स्वास्थ्य सही ना हो तो एक समय फलाहार ग्रहण करके व्रत को धारण करना चाहिए और इस दिन भगवान शिव जी का पूरे विधि विधान के साथ पूजन करना चाहिए। भगवान शिव जी का अगर मंदिर में पूजन कर रहे हों तो मंदिर में पूजन सामग्री लेकर के भगवान शिव जी का पूजन करें, नहीं तो घर पे अगर पूजन करते हो तो घर पे भगवान के पूजन के लिए एक चौकी लगा करके चौकी पे भगवान शिव जी के लिए सफ़ेद वस्त्र और माता पार्वती के लिए लाल वस्त्र बिछा करके उनकी फोटो या प्रतिमा को स्थापित करके मंडप को पांच रंगों से सजाना चाहिए और एक आसन लगा करके कुशा का आसन लेकर के पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठना चाहिए। तिलक धारण करनी चाहिए। एक दीप प्रज्वलित करके सबसे पहले भगवान गणेश जी का पूजन करना चाहिए। भगवान गणेश प्रथम पूजनीय हैं। किसी भी प्रकार के शुभ या मांगलिक कार्यों में पहले भगवान गणेश जी का पूजन किया जाता है तो पहले भगवान गणेश जी का पूजन कर लें, उसके बाद शिव परिवार का पूजन करें, जैसे कि नंदी, श्रृंगी, भृंगी, कीर्तमुख, कुबेर, कार्तिकेय, सर्प देवता आदि का पूजन करें और फिर भगवान शिव माता पार्वती का पूरे विधि विधान के साथ पूजन करना चाहिए, कथा श्रवण करनी चाहिए। भगवान शिव जी के स्तोत्र चालीसा आदि का पाठ या श्रवण करना चाहिए। व्रत के दौरान व्रती को किसी के ऊपर क्रोध नहीं करनी चाहिए। अपने मन में किसी के प्रति ईर्ष्या या द्वेष का भाव नहीं लाना चाहिए। इस दिन ओम नमः शिवाय या श्री उमा महेश्वराभ्याम नमः इन मंत्रों का जप करना चाहिए। स्त्रियां केवल नमः शिवाय नाम जप करें, इससे पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। और जब भगवान शिव देवाधिदेव महादेव प्रसन्न होते हैं तो अपने भक्तों के सभी प्रकार के दुख और कष्टों को दूर कर देते हैं तथा सुख और समृद्धि का आशीर्वाद प्रदान करते हैं। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करते रहने के लिए, व्रत पूजा के बारे में जानने के लिए, कथा को सुनने के लिए चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। अगर आप सब आगे के जो कि श्रावण सोमवार व्रत के बारे में जानना चाहते हो या आषाढ़ पूर्णिमा गुरु पूर्णिमा व्रत के बारे में जानना चाहते हो, रक्षाबंधन शुभ मुहूर्त के बारे में जानना चाहते हो तो उसका भी वीडियो चैनल पे अपलोड है या वीडियो के एंड स्क्रीन में वीडियो का लिंक दिया गया है, आप उसके माध्यम से जानकारियाँ को प्राप्त कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करते रहने के लिए, व्रत पूजा के बारे में जानने के लिए, कथा को सुनने के लिए चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण।